हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका techopedia की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने iphone का डेटा अपने नॉर्मल लैपटॉप, windows लैपटॉप में ट्रांसफ़र कर सकते हो। दोस्तों ये वाला सवाल एक ऐसा सवाल है जो सबको काफ़ी चिंतित करता है, लेकिन इस वीडियो में आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आपको खोलना है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर। ठीक है, अपने windows लैपटॉप में आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर खोलना है। ठीक है, ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। उसमें यहाँ पे जो सर्च वाला ऑप्शन है, यहाँ पे जाके आपको डालना है आई क्लाउड। मैं जैसा जैसा बता रहा हूँ आपको वैसा वैसा करते रहना है और आपका काम बन जाएगा। आई क्लाउड आपको खोलना है। आई क्लाउड खोलने के बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन देगा। इंस्टॉल पे आपको क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, जैसे ही आप इंस्टॉल कर लोगे आप फिर यहाँ पे इसका कोई काम नहीं रह जाएगा, फिर आप इसको बंद कर सकते हो। ठीक है, मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ, इसको बंद कर सकते हो। फिर आप यहाँ पे जाओगे आई क्लाउड, ठीक है, आप आई क्लाउड डालोगे। वहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद आपको ऐसा करना है, आप आई क्लाउड डालोगे, एंटर किया आपने और आपकी एक नई विंडो खुल जाएगी। ठीक है, नई विंडो खुल गई, आपको यहाँ पे दिखा देगा कि आपका जो आई क्लाउड है, मेरा यहाँ पे त्रिपुरारी श्रीवास्तव है, इसको मैंने ब्लर कर रखा है। ठीक है, तो यहाँ पे आई क्लाउड है, इसमें आपको दिखा देगा। जैसे यहाँ पे ये ब्लू में बैकअप दिखा रहा है, येलो में फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ दिखाता है और ऐसी सारी चीज़ें हैं। तो आपके पास पाँच जी बी का फ्री स्टोरेज होता है। ठीक है, तो आप अपने जो भी चीज़ें आपने आई क्लाउड में स्टोर करके रखी होंगी, जो भी आपने बैकअप लेके रखा होगा, वो चीज़ आपके यहाँ पे शो होती है। ठीक है, अब आपको मोबाइल में क्या करना है मैं आपको वो दिखा देता हूँ। मोबाइल में आपको कुछ नहीं करना है, मोबाइल में आपको जाना है सेटिंग में। ठीक है, सेटिंग में आप गए, सेटिंग में जाने के बाद आपको सर्च कर लो, मतलब ढूंढने से अच्छा है सर्च कर लो। आप यहाँ पे ऊपर आई क्लाउड, ठीक है, तो आई सी एल डालते ही आई क्लाउड आ जाएगा। यहाँ पे जाना है आपको और यहाँ पे आपको एप्पल I D डालनी है। ठीक है, तो आप यहाँ पे एप्पल I D Y D आपने डाल रखी होगी। यहाँ पे आपको आई क्लाउड पे जाना है। आई क्लाउड पे जैसे ही आप चले गए, आपको जाना है यहाँ पे आई क्लाउड बैकअप पे। आप आई क्लाउड बैकअप आपका ऑन होना चाहिए। आई क्लाउड बैकअप ऑन है तो यहाँ पे आपको बैकअप now पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप बैकअप now पे क्लिक कर देंगे, थोड़ा सा टाइम लगता है, बैकअप हो जाता है। फिर फिर आपको यहाँ पे पीसी पे आ जाना है। पीसी पे यहाँ पे आपका फ़ोटोज़ या आई क्लाउड या जो भी चीज़ आप सेलेक्ट करना चाहते हो सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे ऑप्शंस में मैं चला जाता हूँ। ऑप्शंस में यहाँ पे आई क्लाउड फ़ोटोज़ में मैं यहाँ पे इसको इसको डिसलेक्ट कर लेता हूँ, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, ये मेरी चॉइस है, आप आप चाहो तो इसको भी सेलेक्ट किए रह सकते हो। ठीक है, यहाँ पे मैंने डन कर दिया और यहाँ पे मैं अप्लाई कर देता हूँ। ठीक है, मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया। अब ये चीज़ क्या है, ये मेरे यहाँ पे आ गई, ठीक है, फ़ोटोज़ में आ गई। अभी आप कहाँ पे जाओगे, आपको जाना है यहाँ पे पीसी में। पीसी में जाओगे तो windows सी, ठीक है, सी ड्राइव में जाना है, फिर यूज़र में जाना है, फिर जो भी आपके लैपटॉप का या फिर आपके ये इसका जो भी नाम है उस वाले फोल्डर में जाना है, फिर पिक्चर्स में जाना है। पिक्चर्स में जाने के बाद आई क्लाउड फ़ोटोज़ में जाना है, फिर यहाँ पे फ़ोटोज़ में जाना है, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। यूज़र में आप जाओगे, यहाँ पे त्रिपुरारी श्रीवास्तव में जाता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद ये पिक्चर्स आएगा, यहाँ पे आप पिक्चर्स में जाओगे, फिर यहाँ पे आई क्लाउड फ़ोटोज़ आएगा, यहाँ पे आई क्लाउड फ़ोटोज़ में जाओगे, यहाँ फ़ोटोज़ में जाओगे और ये आ जाएगा आपका जो भी है, जितनी भी चीज़ें आपने बैकअप ली होंगी वो बैकअप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये तरीका है दोस्तों, और इस तरीके से आप बैकअप जो भी आप अपने iphone में लेते हो वो यहाँ पे बड़े आसानी से ले सकते हो। बस इशू एक ये है कि iphone आपको फ्री में सिर्फ पाँच जी बी तक का बैकअप देता है, तो पाँच जी बी के ऊपर अगर आपको चाहिए पचास जी बी तो उसके लिए आप पचहत्तर रुपये महीने का दीजिए। ऐसे ऐसे उनके प्लान्स हैं। तो अब बाकी चीज़ें हैं आपके ऊपर हैं। I hope आप लोग को क्लियर हो जाए, क्लियर हो गया होगा सब कुछ। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा वीडियो पसंद आया हो तो।